नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं योगी आदित्यनाथ जी के चुनाव की, और इसके साथ साथ UTTER Pradesh, मध्य प्रदेश में क्या गतिविधियां इस समय चुनाव के समय चल रही हैं, ख़ासतौर से UTTER Pradesh में किस प्रकार से अपोजिशन जो ये आस लगाए बैठा है कि शायद सरकार बदल जाए, हालांकि उनको भी उम्मीद थोड़ी कम ही लग रही है, लेकिन फिर भी उनको ये उम्मीद थोड़ी बहुत जग रही है, लोगों को जग रही है, ख़ासतौर से आगरा, मेरठ या अलीगढ़ में, इन जगहों पर या कानपुर में, इन जगहों पर कुछ लोगों को जो विशेष संप्रदाय के हैं उनको ये लग रहा है कि सरकार बदल रही है और सरकार के बदलते ही उनको क्या-क्या एक्शन लेने हैं। पाँच वर्ष से बैठा हुआ जमा हुआ खून कैसे खौल कर बाहर आएगा और कैसे लोगों को परेशान करेगा। मैं अब अंतिम चरण, चुनाव अंतिम चरण में है। मैंने आपको पहले चरण, तीसरे चरण के चुनाव के बाद भी एक विशेष प्रकार का जो मेरा ऑब्जर्वेशन था वो ऑब्जर्वेशन आपको बताया था। उसी संदर्भ में अब ये लग रहा है कि चुनाव पूर्ण रूप से पलट गया है। मैं व्यक्तिगत रूप से कुछ जगहों पर घूमा, ख़ास तौर से उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जिन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में ये लग रहा था कि नहीं, समाजवादी पार्टी बहुत अच्छा कर रही है। मैं वहाँ पर घूमा तो कुछ लोगों से चर्चा हुई। मेरे व्यक्तिगत अनुभव हैं, इसलिए इसमें कोई इन्फॉर्मेशन का स्रोत नहीं है कि किससे इन्फॉर्मेशन किसी और ने बताया होगा। मैं आपको बताऊं, मैं किसी के घर एवी मिलने गया, चाय पी और बात होने लगी। उन्होंने कहा कि मेरी पत्नी जो ग्रेजुएशन कर रही है और वो पोस्ट ग्रेजुएशन कर रही है, ग्रेजुएट हो चुकी है, ऐसे लोगों को जो ग्रेजुएट हैं और जो पोस्ट ग्रेजुएशन में हैं, ऐसे लोगों को एक करोड़ से ज़्यादा मोबाइल, लैपटॉप और टैबलेट बांटे गए हैं UTTER Pradesh में। अब आप सोचिए कि एक करोड़ मोबाइल, और वो भी उन्होंने मुझे मोबाइल दिखाया, उनकी पत्नी को मोबाइल मिला था, उन्होंने कोई आवेदन नहीं किया था। उनका कहना था कि मैं मेरी मैं इस कॉलेज में उनके मार्क्स अच्छे थे और कोई जो भी क्राइटेरिया रहा हो, उनसे कहा गया कि आइए और एक फॉर्मेलिटी पूरी करिए और सुबह लखनऊ जाइए, आपको वहाँ मोबाइल मिलने वाला है। वो वो मोबाइल उन्होंने मुझे दिखाया। ऐसा उन्होंने कहा कि इसकी मार्केट वैल्यू लगभग चौदह हज़ार रुपये की है। आप सोचिए कि वो सबसे निम्न कैटेगरी की थी। निम्न कैटेगरी मतलब जो जो डिस्ट्रीब्यूशन बेनिफिशियरीज हैं उनमें निम्न कैटेगरी के, उसके ऊपर वाले बच्चों को टैबलेट और जो बहुत अच्छे मार्किंग के रहे होंगे उनको लैपटॉप बांटे गए। सरकार ने कोई घोषणा नहीं की थी, सरकार ने इससे पहले कोई वचन नहीं दिया था।
और दिया भी होगा, चुनाव तो लोग मानकर चलते हैं वो चुनावी घोषणा रहती है, लेकिन सरकार ने एक करोड़ लोगों को ऐसा किया। एक सज्जन के घर में गया तो उनकी पत्नी ने एक प्रकरण बताया। वो प्रकरण ये था कि उनकी पत्नी जिस लाइन में लगी थी, महिलाओं की लाइन थी, वोट डालने के लिए जा रही थी, आगे तीन मुस्लिम महिलाएं लगी थी। एक पुरुष आया, उसने उन महिलाओं से कहा कि तुम्हें मालूम है ना वोट कहाँ डालना है? महिलाओं ने कहा हाँ हाँ मुझे मालूम है, मुझे मालूम है कि आ, मुझे साइकिल पर वोट डालना है। ऐसा महिलाओं ने उस पुरुष से कहा। इसके बाद एक महिला वोट डालने गई। वोट डालकर जब वो बाहर आ रही थी तो दूसरी महिला एंटर कर चुकी थी। जो पहली महिला बाहर आ रही थी उसने जो तीसरी महिला खड़ी थी, मुस्लिम महिला, उससे कहा कि पता है ना कि वोट कहाँ डालना है? तो उसने कहा हाँ मुझे मालूम है। बोले तीसरे नंबर की बटन है। अब मैं उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में तीसरे नंबर की बटन के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा ये कमल के फूल की बटन है। यानी कि वो महिलाएं पुरुष से कुछ और कह रही थीं, लेकिन निश्चित रूप से वो फूल पर वोट डाल रही थीं। अब वो जो पीछे महिला जिसने मुझे बताया उसने कहा कि इसका मतलब है ये तीनों महिलाएं अपने पुरुषों से तो ये कह रही थी कि नहीं मैं हम समाजवादी पार्टी में वोट डाल रहे हैं, लेकिन ये तीनों की तीनों डालकर आई कमल के फूल पर। मैंने उस महिला वो वो महिला बोली कि मैंने उनसे पूछा कि भाई तीसरे नंबर की बटन तो मुझे बताया गया कि कमल के फूल की है। तो वो महिला ने कहा कि और आपने तो पति को समाजवादी पार्टी या कोई पुरुष आया था उसको समाजवादी पार्टी बताया है। तो उस महिला ने कहा कि अगर सबसे ज़्यादा सिक्योरिटी की कहीं आवश्यकता है तो वो भाजपा ही दे सकती है। ट्रिपल तलाक उन्होंने किया है जिससे मुस्लिम महिलाओं को बहुत राहत है, और अगर चार निकाह कोई ख़त्म कर सकता है तो वो सिर्फ भाजपा कर सकती है। बाकी हम बाद में देख लेंगे जो हमारे रिलीजियस इशू हैं, जो हमारे सांप्रदायिक इशू हैं, लेकिन आज सबसे बड़ा इशू ये है कि हमें सिक्योरिटी चाहिए, हमें अपने घर के अंदर सिक्योरिटी चाहिए, हमें परिवार के अंदर सिक्योरिटी चाहिए। अब आप सोचिए, मैंने कई बार आपको बताया है कि UTTER PRADESH के अंदर एक करोड़ सड़सठ लाख सिलेंडर, एक करोड़ चौदह लाख बिजली के कनेक्शन, अब हर घर में नल का पानी यानी कि पंप से फिल्टर किया हुआ, ताकि स्वास्थ्य सेवाएं अच्छी रहें। इसके अलावा करोड़ों की संख्या में हेल्थ स्वास्थ्य कार्ड, हेल्थ कार्ड यानी कि जन आरोग्य कार्ड, और ये जो लैपटॉप का चक्कर है, मकान बहुत सारे, मतलब बड़ी संख्या में UTTER PRADESH में मकान बने हैं लोगों को, जिसमें ढाई लाख रुपए या तीन लाख रुपए या साढ़े तीन लाख रुपए जो भी है। इसके अलावा मुद्रा योजना के, ये सारी वो चीज़ें हैं। अगर सारे बेनिफिशरी उठाकर लाते हैं तो UTTER PRADESH में बेनिफिशरियों की संख्या लगभग पंद्रह करोड़ है।
ये मैं उसमें खाद पानी की बात नहीं कर रहा हूँ, इसमें वो बात नहीं कर रहा हूँ जो कि राशन की बात है, क्योंकि लोगों ने ये कह दिया राशन जो सरकार आती वो देती। हालांकि इसमें बहुत बड़ा डाउट है, पहले तो राशन पूरा खा ही जाते थे, ये राशन कैसे देते ये भी बड़ा गंभीर प्रश्न है। लेकिन ये बात तय है कि लगभग पंद्रह करोड़ लोग, राशन वाला सिस्टम हटा दीजिए, किसी न किसी माध्यम से बेनिफिशियरी रहे हैं। अगर इन पंद्रह करोड़ लोगों में हम ये मान के चलें कि पाँच करोड़ ऐसे होंगे जो दूसरी पार्टी के हैं, तो भी जो जो ऐसा नहीं मानेंगे, जिनको व्यवस्थाएं नहीं चाहिए, जिनको रिलीजन सर पर चढ़ा हुआ है, और उन में भी मैं आपको बताऊं कि UTTER PRADESH के अंदर जो आबादी है बीस परसेंट लगभग ऐसे लोगों के जिनके रिलीजन दिमाग पर चढ़ा हुआ है, उसमें से भी बीस परसेंट जो आबादी है उसकी दस परसेंट महिलाएं हैं, और महिलाओं का हाल मैंने आपको बताया। अगर उन परसेंटेज में से पाँच परसेंट भी, यानी कि महिलाओं का पूरा हंड्रेड परसेंट महिला उस संप्रदाय का वोट ना मिले, केवल पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट महिलाओं का दस में से चार महिलाओं का वोट भी मिला, और इधर जो बेनिफिशियरी हैं उनका वोट मिला। मैं कुछ पार्टिकुलर जातियां हैं जो अखिलेश यादव के साथ हुई, उनको हटा दो, मायावती का समर्थन आपने देखा कि मायावती का समर्थन हुआ ही है। तो ऐसी परिस्थिति में UTTER PRADESH में भाजपा सरकार हंड्रेड परसेंट बन रही है। ये वहाँ की बात मैंने आपको बताई जहाँ वोट पड़ चुके हैं, यानी कि जो पहले के अभी तक के चरण हुए हैं उनके अनुसार उन क्षेत्रों में मैं लगभग दस विधानसभाओं में ऐसी घूमा हूँगा जहां पर ये लग रहा था कि नहीं, समाजवादी पार्टी ने अच्छा किया है। उन दस विधानसभाओं में आठ से दस लोगों से मेरी आठ से दस विधानसभाओं में लोगों से मेरी वार्ता हुई है, और वहाँ ऐसी वार्ता हुई है जो एकदम सीक्रेट, कोई पॉलिटिकल एजेंडा नहीं, कोई पॉलिटिकल मैसेज नहीं, बस ये एवें और क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है, इस तरह की बातें हुई। इन सर्वेओं से ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट लगता है कि अब चुनाव समाप्त होते होते, अब तो चूंकि योगी आदित्यनाथ जी के गढ़ में चुनाव होना है, जहां कभी किसी की भी सरकार रही, चाहे मायावती की सरकार रही हो, चाहे समाजवादी पार्टी की सरकार रही हो, वहां प्रभाव योगी जी का ही रहा है। और ऐसी परिस्थितियों में यहाँ पर भी बाकी जो चरणों के चुनाव हो चुके हैं और उनकी पोजीशन मैंने बताई। लेकिन जो अपोजिट पार्टी है, मैंने एक सूचना आज पढ़ी और वो सूचना ये थी कि शाहजहां का उर्स, मैंने इससे पहले कभी नहीं सुना था कि शाहजहां का उर्स ताजमहल में मनाया जाता है। ताजमहल में शाहजहां के उर्स में एक कोई आ, मुस्लिम संगठन, उसने चौदह सौ मीटर का या फिट का कुछ ऐसा था, एक चादर चढ़ाई है शाहजहां के उर्स पर। अब ला अभी तक ऐसा मैंने सुना नहीं था, हो सकता है छोटे मोटे स्तर पर कुछ लोग मनाते हों, लेकिन वो पार्टी अब तैयारी कर रही है कि किस प्रकार से वो UTTER PRADESH को परेशान कर ले, किस प्रकार से UTTER PRADESH में वो अपना खेल खेल ले। आपको बताऊं कि ताजमहल का मंदिर पी एन ओक को अगर पढ़ेंगे तो पी एन ओक या बी एन ओक जो भी उनका नाम है, उसके अनुसार ताजमहल एक शिव मंदिर है। मैं ताजमहल व्यक्तिगत उनकी किताब पढ़ने के बाद घूमने गया, उनकी दृष्टि से घूमा तो जो फूल बने हैं, जो निशान बने हैं, जो नक्काशी है, जो उसकी डिज़ाइन है, वो सब कुछ बताती है कि ये एक हिंदू मंदिर है। ऊपर जो कब्रें बनाई गई हैं वो बाद में बनाई गई हैं, ओरिजिनल कब्र नीचे है और नीचे सात मंजिल का वो मंदिर है। नीचे की चार फ्लोर या तीन फ्लोर पर ताला लगा हुआ है, जहां जाने नहीं दिया जाता, उसको खोला नहीं गया है। ऐसा कहते हैं कि वहाँ मंदिर के दरबारियों को मारकर गाड़ा गया है, मारकर फेंक दिया गया। और या फिर लोग ये भी आशंका जताते हैं कि वहाँ पर भगवान के दूसरे शिवाला, चूँकि शिवाला जब बनता था, कई मंथली स्टोरी बनता था, तो अलग अलग देवी देवताओं का बनता था, वो दूसरी जगहों पर और देवी देवताओं के भी हैं। और जमुना के किनारे जिस प्रकार से ताजमहल पर चढ़ने का रास्ता है, नीचे मंदिर में घुसने का रास्ता है, वो बिल्कुल साफ नज़र आता है कि वो एक हिंदू मंदिर है, शिव मंदिर है, विशाल शिव मंदिर है। इस बात को लेकर हम लोगों में से कुछ लोगों ने अला आगरा कोर्ट में एक मुकदमा भी डाल रखा है जिस पर नोटिस इशूड है, यानी कि कोर्ट ने प्राइमा फेसी माना है कि वो एक शिव मंदिर है और इस बात को लेकर उसने नोटिस इशू किए हैं। जवाब नहीं आ रहे हैं, समय मुझे लगता है थोड़ा आएगा तो फिर उस पर भी फैसला होगा। वो मुकदमा बाकायदा चल रहा है, नोटिस इशूड है। एक और अच्छी सूचने वाली खबर आई। देखिए, योगी आदित्यनाथ जी की UTTER PRADESH में बैठने के बाद एक तो बड़ा परिवर्तन पूरे देश में आया। जैसे योगी आदित्यनाथ जी ने खुलकर अपनी राजनीति नहीं राष्ट्रनीति करनी शुरू की और किसी दबाव के बगैर, किसी संकोच के बगैर उन्होंने कहा जो सही है वो सही है, जो गलत है वो गलत है। गलत आदमी के मकान को तोड़ने के लिए मुझे कुछ नहीं सोचना, गलत तरीके से जो कार्य चल रही है, कार्रवाइयाँ चल रही हैं, उसमें मुझे कुछ नहीं सोचना, वो सब एडमिनिस्ट्रेशन जिस स्तर से भी कर सकता है वो करेगा। इसमें आपने देखा होगा कि याद है कि सी ए ए के दौरान जिन लोगों ने तोड़फोड़ की उन पर यू ए पी ए का मुकदमा लगाया, उसके अलावा उनसे वसूली का प्रावधान रखा, मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया। मैंने पूरी बात सुप्रीम कोर्ट की आपको बताई थी। सुप्रीम कोर्ट ने वो नोटिस खारिज कर दिए, लेकिन सरकार कहीं ना कहीं से घुमा घुमाकर वो ट्रिब्यूनल पर ले आई और ये कहा कि ट्रिब्यूनल तय करेगा, यानी कि एक इंडिपेंडेंट ट्रिब्यूनल बैठाएंगे। कुल मिलाकर राहत नहीं होने दी चुनाव के समय पर भी, जबकि कोर्ट में वो लोग इसलिए ही गए थे कि चुनाव का समय चल रहा है और UTTER PRADESH सरकार चुनाव के समय पर कोई ऐसी विशेष बात नहीं कह पाएगी, आचार संहिता लगी हुई है।
कोर्ट से UTTER PRADESH सरकार ने कहा भी कि आचार संहिता लगी हुई है, लेकिन कोर्ट ने कहा हमारे ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करने के लिए कोई आचार संहिता की आवश्यकता नहीं, कोई आचार संहिता उसमें वादा नहीं होती, वो सीधा implementation of law and law law है और लॉ को पारित करने के लिए ये पॉलिसी वर्क नहीं है, सरकार नहीं कर रही। फिर भी सरकार ने बड़े तरीके से मुकदमा लड़ा और इस झंझट के बीच में भी वो ये कर लाई। और जिस प्रकार से हमने देखा कि अयोध्या का विकास हो रहा है, जिस प्रकार काशी विश्वनाथ का कॉरिडोर बना है, जिस प्रकार मथुरा अगर आप जाइए, मैं अभी इसी बीच में वृंदावन गया था, तो वृंदावन में चूँकि कोविड के बाद लंबे समय तक हम नहीं जा पाए, मैं रेगुलर वहाँ पर जाने वाला हूँ, लेकिन कोविड की वजह से लंबे समय नहीं जा पाए, लेकिन अभी हमने जाने का प्रयास किया पिछले हफ्ते। तो जिस रास्ते से हम जमुना एक्सप्रेस से उतरते थे तो वहाँ बड़े जहाँ से घुसते थे तो वो रास्ता अपने को आइडेंटिफाइड था। मुझे एक सेकंड रुकना पड़ा क्योंकि वो अजीब सा रास्ता लगा। तो मेरी श्रीमती जी ने कहा कि नहीं यही रास्ता है, तो मैंने ध्यान दिया तो बड़े से गुम्बद अच्छे से बना दिए गए हैं, रास्ते को डेकोरेट कर दिया गया है और ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल रास्ता नए सिरे से बनाया गया है। अंदर घुसे तो बिल्कुल अमूल चूक परिवर्तन अंदर दिखाई पड़े, पदयात्रा के लिए, पदमार्ग के लिए, और जो इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत वृंदावन में चाहिए थी वो बन रहा है, बन भी गया है, बन भी रहा है, बड़े स्तर पर उसको डेवलप किया जा रहा है, उसको पर्यटक स्थल की तरह मथुरा और वृंदावन को डेवलप किया जा रहा है। तो ये बात बिल्कुल साफ है कि UTTER PRADESH में ये जो चल रहा है, यानी कि जो तीर्थाटन की फिलॉसफी है, तीर्थाटन दोनों ही लाभ देता है, वो आ, एक तरफ तो पर्यटन भी होता है और तीर्थाटन भी होता है, इसलिए मन को भी सुकून देता है और राज्य को भी सुकून देता है और इकोनॉमी को भी सुकून देता है। इससे अच्छा क्या हो सकता है। दूसरा, जैसे मथुरा में, अयोध्या में हमने देखा होगा कि पिछले वाली दीपावली पर जो दीप जलाए गए थे उसने गिनीज बुक में अपना रिकॉर्ड दर्ज किया था, लगभग नौ लाख या साढ़े नौ लाख दिए जलाए गए थे। अब आप देखिए जो योगी जी के बैठने के बाद प्रतिस्पर्धा शुरू हुई है, जैसे उधर हेमंत विश्व शर्मा जी सीधी सीधी बात कर रहे हैं, उधर पर विप्लव देव जी सीधी सीधी बात बात कर रहे हैं, उधर और वीरेंद्र सिंह सीधी सीधी बात करने लगे हैं मणिपुर से। और अभी मध्य प्रदेश में हम सब जान रहे हैं महाकाल की नगरी उज्जैन, तो महाकाल की नगरी पूरे विश्व में प्रसिद्ध है और महाकाल की नगरी में शिवरात्रि के दिन, महाशिवरात्रि के दिन साढ़े ग्यारह लाख के लगभग दिए जलाकर Guinness Book of World Record जो बनाया था अयोध्या ने, वो अब महाकाल की नगरी को रिकॉर्ड हो गया है। ये एक अमूलचूक परिवर्तन है, जनता सामने आ रही है और तीर्थाटन को डेवलप कर रही है।
समाज के अंदर एक उत्साह आया है, समाज के अंदर एक आस लगी है, समाज एक नए सिरे से चलना शुरू किया है, समाज में एक नई भावना पैदा हुई है। इसलिए इस चुनाव के बाद जो UTTER PRADESH का चुनाव है और योगी आदित्यनाथ जी दोबारा बैठने वाले हैं, इसमें अब कोई दोहराए नहीं रह गया है। मेरे मन में तो नहीं रह गया। आपको याद होगा जब मैंने पहला लेक्चर दिया था पहले चरण के पहले दूसरे चरण के बाद, उसमें मैंने कहा था कि बहुत सारे डाउट हैं क्योंकि वोटिंग कम हुई है और वोटिंग कम होने का हमें लगता है कि कुछ भाजपा का ही वोट गया होगा, हिंदू समाज ही शिथिलता से बैठा होगा। लेकिन अभी जो सूचनाएं उसमें ये भी है कि दूसरा समाज भी उत्साह अपने आप को मेंटेन नहीं कर पाया और मुस्लिम महिलाओं के वोट को बड़ी संख्या में रोकने का प्रयास भी किया गया है। वो जो प्रो बीजेपी महिलाएं थीं उनका वोट कटवाने की कोशिश की गई है, काटा गया, इसलिए वोटिंग दोनों तरफ से कम हुई है, इसमें कोई शक नहीं। और जहां तक मैंने कहा है कि बाकी जातियों की बात है, तो इस चुनाव में भी UTTER PRADESH में जाति समीकरण नहीं दिखाई पड़ा और ये संभव है कि इन फ्यूचर अब जातियों का चुनाव UTTER PRADESH में नहीं होगा, जबकि UTTER PRADESH जातियों से जकड़ा हुआ, UTTER PRADESH और बिहार ये जाति समीकरण में जकड़ा हुआ प्रदेश प्रदेश हैं और यहाँ ऐसा कहा गया कि जाति चुनाव ही होता है। लेकिन योगी जी ने, चूंकि वो योगी हैं और योगी सभी जातियों के लिए पूज्य होते हैं, इसलिए योगी जी और मोदी जी की इस जोड़ी ने ये बात जगजाहिर कर दी है कि अब चुनाव में किसी प्रकार से भी जातियों पर थोड़ा बहुत तो प्रभाव रहता ही है, क्योंकि हमारा कोई जानने वाला अगर खड़ा होगा, मेरा रिलेटिव खड़ा होगा, तो स्वाभाविक बात है कि मेरा झुकाव उनकी तरफ जाएगा। लेकिन इस चुनाव में जनरल मतदाता जो बोलता नहीं है, जो रोड पर नहीं आता है, जिस जो बयान नहीं देता है, जो कोई ऐसी कार्रवाई नहीं करता है जो आपको आ, मैसेज कुछ दिया जा सके, वो जनता इस बात को दिखाई दे रहा है कि उन्होंने इस चुनाव में पूर्ण रूप से योगी जी का साथ दिया है और उनको पुनः मुख्यमंत्री बनाने के लिए अग्रसर हुए हैं। इसलिए अब बहुत चिंता का विषय नहीं है, लेकिन अब जो भी चरण रह गए हैं उसमें मतदाताओं की जिम्मेवारी बनती है कि वो चुनाव में वोट अच्छे से डालें ताकि बाकी के जो इलेक्शन अब बचा है उस इलेक्शन में भी योगी आदित्यनाथ जी अच्छे से आएँ। मुझे उम्मीद है कि सीटें तीन सौ सवा तीन सौ नहीं, जो गणित मुझे पता लगी, जो अंदर की बात, जो जो सूचनाएं आई हैं उनके अनुसार सवा तीन सौ भी क्रॉस हो सकते हैं, साढ़े तीन सौ सीटें भी जा सकते हैं। और अगर जैसे मैंने कहा कि पहले दूसरे चरण में कुछ गड़बड़ हुआ है तो भी तीन सौ के लपेटे में सीटें आने वाली हैं, ऐसा मुझे पूर्ण विश्वास है। इसलिए जो हमको सुनने वाले लोग हैं, जिनको चिंता व्यक्त जिन्होंने चिंता व्यक्त की थी, बहुत सारे कमेंट किए थे मेरे स्टेट दो स्टेटमेंटों के, तीन स्टेटमेंटों के बाद, उन सभी को मैं आश्वस्त करना चाहता हूं। बस इतना आग्रह ज़रूर करना चाहता हूं कि अब जो भी चरण बचे हैं उसमें वोटिंग पूर्ण रूप से करें, उसमें वोटिंग पूरी शक्ति से करें, उसमें शिथिलता न बरतें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।